हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में BPSC 67वीं marksman का सेट 8 को शुरू करेंगे। सेट 7 तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। अगर आप लोगों के पास marksman BPSC 67वीं का ये नया बुक है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो टेंशन नहीं लेना है, पूरे सेट का पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चलिए सेट 8 को शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, एनी बेसेंट। राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 ईस्वी में ए ओ ह्यूम द्वारा की गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो पहला अधिवेशन हुआ था 1885 ईस्वी में बम्बई में हुआ था और कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी ने किया था और इसके प्रथम महासचिव ए ओ ह्यूम जो है वो खुद थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जिस वर्ष हुआ था 1885 ईस्वी में, उस समय भारत का जो वायसराय था डफरिन था। अगला क्वेश्चन देखिए, कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष। तो कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष जो थी वो सरोजनी नायडू थी और प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने अभिव्यक्त किया था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं उसे लेकर रहूंगा? किस अधिवेशन में? लखनऊ अधिवेशन 1916 में। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह वक्तव्य किससे संबंधित है? बाल गंगाधर तिलक से संबंधित है। दोस्तों आपको 2 से 3 सेकंड का टाइम दिया जाएगा सही उत्तर सोचने का। किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन न तो लोगों द्वारा प्रेरित था न ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? सर सैयद अहमद खान। किसने कहा था कांग्रेस पतन के लिए लड़खड़ा रही है, मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा जब तक मैं भारत में हूं कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना है? लॉर्ड कर्जन, ऑप्शन बी हो जाएगा लॉर्ड कर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अध्यक्षीय संबोधन के समय अध्यक्षीय संबोधन के समय जिस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी वो कौन थे? Subhash Chandra Bose. Next question, Bharat के स्वतंत्र प्राप्ति के बाद निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? महात्मा गांधी।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वर्ष 1924 के अधिवेशन में महात्मा गांधी द्वारा मात्र एक बार अध्यक्षता की गई। यह अधिवेशन कहाँ हुआ था? बेलगांव में हुआ था। ऑप्शन सी हो जाएगा बेलगांव। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 1938 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस ने की थी। ऑप्शन डी हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? J B Kripalani. Option C हो जाएगा J B Kripalani. Next question, Jana Gana Mana पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1911 अधिवेशन में गाया गया था। ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की आंदोलन की पद्धति थी। कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की आंदोलन की जो पद्धति थी वो क्या थी? राजा वामबद्ध आंदोलन। ऑप्शन बी हो जाएगा राजा वामबद्ध आंदोलन। कांग्रेस के नरम दल के नेताओं के आंदोलन की जो पद्धति थी रामा वामबद्ध आंदोलन थी। और वहीं जो है गरम दल, गरम दल नेताओं की जो मुख्य मांगे थी वो अनुकूल प्रवि अनुकूल प्रविघटन थी। अधिकतर नरमपंथी नेता थे। अधिकतम जो नरमपंथी नेता जो है किस क्षेत्र के थे? तो ज़्यादातर नरमपंथी नेता में नेता नरमपंथी नेता में जो थे वो दादा भाई नौरोजी थे, फिरोज शाह मेहता, दिनशा वाचा, व्योमेश बनर्जी और सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। ये सब जो है शहरी क्षेत्र से संबद्ध थे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी शहरी क्षेत्र से। निम्न में कौन उग्रपंथी नहीं था? निम्न में कौन उग्रपंथी नेता जो है वो नहीं था? गोपाल कृष्ण गोखले, ऑप्शन डी हो जाएगा। किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रार्थना, याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया? बाल गंगाधर तिलक। कांग्रेस की प्रार्थना और याचना की नीति अंततोगत्वा समाप्त हो गई बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस गरमपंथियों के प्रभावाधीन रहा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आंदोलन गरमपंथियों के प्रभावाधीन आया। कब आया? 1906 के बाद। निम्नलिखित में से कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित था? अरविंद घोष, ऑप्शन ए हो जाएगा अरविंद घोष। गरम दल के नेता जो थे उनमें चार नेता जो प्रमुख थे, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में उदारवादियों से जुड़ा नहीं था? लाला लाजपत राय।
राष्ट्रीय आंदोलन में निम्न में से किसको नरम दलीय के तौर पर नहीं जाना जाता था? बाल गंगाधर तिलक, ये जो है गरम दल के नेता थे। निम्न में कौन मध्यम मार्गी नहीं था? बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक स्वदेशी के समर्थन थे? अरविंद घोष, ऑप्शन ए हो जाएगा अरविंद घोष। निम्नलिखित में से किसे भारतीय अशांति के जनक के रूप में जाना जाता है? भारतीय अशांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक को जाना जाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा लोकमान्य तिलक। बाल गंगाधर तिलक जो है सेवा और बलिदान में विश्वास करते थे और उनमें सरकार की सत्ता को चुनौती देने का साहस था। सर वेलेंटाइन सिरोल ने सर वेलेंटाइन वेलेंटाइन सिरोल ने उन्हें भारत में अशांति का जन्मदाता कहा था। 1908 में छह वर्ष के कारावास की सजा स्वतंत्रता संग्राम के किस उग्रवादी नेता को दी गई थी? बाल गंगाधर तिलक को दी गई थी। ऑप्शन बी हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक को। वर्ष 1909 में बाल गंगाधर तिलक को केसरी केसरी में प्रकाशित जो लेखों पर के आधार पर राजद्रोह का मुकदमा चलाकर छह वर्ष के कारावास की सजा देकर मांडले जेल, जो बर्मा में है, तो मांडले जेल में भेज दिया गया था। तिलक को हुई इस सजा के विरोध में बम्बई के कपड़ा मिल मजदूरों ने देश में पहली राजनीतिक हड़ताल की थी। मांडले जेल में ही गीता रहस्य, बाल गंगाधर तिलक ने मांडले जेल में ही गीता रहस्य नामक पुस्तक लिखी थी। 1908 में बाल गंगाधर तिलक को जेल हुई थी। कितने साल की जेल हुई थी? छः वर्ष की। महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश क्या था? महाराष्ट्र में गणपति गणपति पर्व का श्री गणेश जो है वो किसने किया था? बीजी तिलक ने, बाल गंगाधर तिलक ने किया था। बाल गंगाधर तिलक ने महाराष्ट्र में शिवाजी महोत्सव और गणपति पर्व आरंभ किया था ताकि जनता में राष्ट्र सेवा की भावना जागे। बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु जो है 1 अगस्त 1920 को हुआ था। उनकी मृत्यु को जो है अर्थी दिया था महात्मा गांधी के साथ साथ मौलाना शौकत अली और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू ने उठाया था और हसरत मोहानी ने उस समय एक शोक गीत पढ़ा था। निम्नलिखित में से किसने महाराष्ट्र के गणपति उत्सव का ऐसा कायाकल्प किया कि वह एक राष्ट्रीय उत्सव हो गया और उसका उसका स्वरूप राजनीतिक हो गया? किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक ने। ऑप्शन डी हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्रांतिकारियों के एक गुप्त समाज अभिनव भारत का गठन किया था। अभिनव भारत का गठन जो है वो किसने किया था? वी डी सावरकर ने किया था। ऑप्शन बी हो जाएगा। वी डी सावरकर द्वारा 1899 ईस्वी में स्थापित किया गया था मित्र मेला। मित्र मेला जो स्थापित किया था, किया गया था 1899 में, वही जो है 1904 में एक गुप्त सभा अभिनव भारत में परिवर्तित हो गई थी। निम्नलिखित में से किसने मित्र मेला संघ को शुरू किया था? मित्र मेला संघ को किसने शुरू किया था? तो बी डी सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर ने किया था। ऑप्शन बी हो जाएगा। युगांतर पार्टी का, युगांतर पार्टी का नेतृत्व किया था, किसने किया था? जतीन्द्र नाथ मुखर्जी ने किया था। वह कौन थे जिन्होंने अनुशीलन, वह कौन थे जिन्होंने अनुशीलन समिति की स्थापना की थी? पी मित्रा, ऑप्शन ए हो जाएगा। परमथनाथ, परमथनाथ मित्रा। बरिंद्र कुमार घोष के क्रियाकलापों ने एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन को बंगाल में जन्म दिया था। किसको जन्म दिया था? अनुशीलन समिति को। अनुशीलन समिति थी, अनुशीलन समिति जो है ये क्या थी? एक क्रांतिकारी संगठन। बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य विशेषण कब दिया गया? क्रांतिकारी आंदोलन के बाद, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वतंत्रता आंदोलन के क्रांतिकारी आतंकवादियों का पहला महत्वपूर्ण साहसिक कार्य बर्रा डकैती का स्थान जो है वो किस राज्य में स्थित है? पूर्वी बंगाल में, ऑप्शन सी हो जाएगा, पूर्वी बंगाल में। मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया था? 1908 ईस्वी में किया गया था, ऑप्शन ए हो जाएगा। 1908 ईस्वी, 30 अप्रैल 1908 को बिहार के मुजफ्फरपुर में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने किंग्सफोर्ड पर बम फेंका, लेकिन किंग्सफोर्ड जो है वो तो बच गया। दुर्भाग्य से राष्ट्रीय आंदोलन से हमदर्दी रखने वाले मिस्टर कैनेडी की पत्नी और एवं पुत्री जो है वो मारी गई। तो इसके बाद जो है प्रफुल्ल चाकी को, प्रफुल्ल चाकू को, प्रफुल्ल चाकी को पुलिस ने से बचने के लिए उन्होंने आत्महत्या कर लिया। प्रफुल्ल चाकी जो था उन्होंने आत्महत्या कर लिया और खुदीराम बोस को गिरफ्तार करके फांसी दे दी गई। निम्नलिखित में से किसने बड़ी बुद्धिमानी के साथ अलीपुर षड्यंत्र मामले में अरविंद घोष की बचाव किया था? चितरंजन दास, ऑप्शन ए हो जाएगा, सी आर दास, चितरंजन दास। अलीपुर षड्यंत्र मामला जो हुआ था ये 1908 में हुआ था। इसमें अरविंद घोष और उनके भाई बरिंद्र घोष के साथ साथ उनचालीस लोगों को अवैध हथियार रखने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया था। इस मामले में 17 लोगों को सजा तो हुई थी, लेकिन परंतु घोष लेकिन अरविंद घोष को जो है रिहा कर दिए गए थे। इसमें अरविंद घोष का बचाव के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया था चितरंजन दास ने।
किस वर्ष हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई? 1924 ईस्वी में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 ईस्वी में हुई। संस्थापक जो थे वो सचिंद्र सन्याल थे, ये अध्यक्ष थे। हिंदुस्तान रिपब्लिकन संगठन की स्थापना की गई थी, कहाँ पर की गई थी? कानपुर में की गई थी। निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का सदस्य नहीं था? शिव वर्मा जो है वो नहीं था, ऑप्शन डी हो जाएगा शिव वर्मा। निम्नलिखित में से किसको अंग्रेजी सरकार ने काकोरी षड्यंत्र के मामले में फांसी पर चढ़ा दिया? राम प्रसाद बिस्मिल को, ऑप्शन बी हो जाएगा राम प्रसाद बिस्मिल। ये काकोरी षड्यंत्र जो हुआ था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्था का ही 9 अगस्त 1925 ईस्वी को यही संस्था जो है हिंदुस्तान रिपब्लिकन रिपब्लिकन एसोसिएशन संस्था जो है यही 9 अगस्त 1925 को उत्तर रेलवे उत्तर रेलवे के लखनऊ सहारनपुर में जो काकोरी नामक स्थान था वहां पर 8 down Saharanpur Lucknow passenger train जो था उस पर डकैती करके सरकारी खजाना लूट लिया था। यह घटना काकोरी कांड के नाम से प्रसिद्ध हुई। इस घटना के 29 क्रांतिकारियों को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसमें राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान, रोशन लाल और जो है राजेंद्र लाहिरी जो है ये चारों को तो फांसी दे दिया गया, लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद जो है फरार हो गए। चंद्रशेखर आज़ाद जो है वो भाग गए। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के यही एकमात्र सदस्य थे जो कभी पुलिस के गिरफ्त में नहीं आए। लेकिन अशफाकुल्ला खान जो है ये प्रथम भारतीय थे, प्रथम भारतीय मुस्लिम थे, रिकॉर्डेड मुस्लिम थे जिन्हें फांसी मिला। काकोरी षड्यंत्र केस जो है ये किस वर्ष हुआ था? काकोरी षड्यंत्र केस जो है ये किस वर्ष हुआ था? 1925 में हुआ था। निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से कौन काकोरी षड्यंत्र केस से जुड़ा नहीं है? ऑप्शन सी हो जाएगा भगत सिंह। भगत सिंह जो है ये जुड़ा नहीं है। निम्नलिखित में से काकोरी कांड से जुड़ा कौन क्रांतिकारी मुकदमे से बच निकला? तो मुकदमे से जो बच निकला चंद्रशेखर आजाद, ऑप्शन सी हो जाएगा। चंद्रशेखर एकमात्र मतलब कि ये हिंदुस्तान रिपब्लिकन रिपब्लिकन एसोसिएशन का सदस्य था एकमात्र जिन्होंने कभी अंग्रेजों के चंगुल में नहीं आया, भाग गया। लेकिन बाद में जो है 1931 ईस्वी में इलाहाबाद में अल्फ्रेड पार्क में पुलिस मुठभेड़ में जो है वो लाठीचार्ज पुलिस मुठभेड़ में जो ये मारे गए थे। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन गठित की गई थी, किसके द्वारा गठित की गई थी? चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा गठित की गई थी। ऑप्शन इसका जो है सी सही उत्तर हो जाएगा। 1928 ईस्वी में, 1928 ईस्वी में जो है ये हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की जो है स्थापना चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में दिल्ली के फिरोजशाह कोटला मैदान में हुआ था। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक नेताओं में एक थे भगत सिंह भी थे।
वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई थी? दिल्ली में हुई थी, दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में। क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद को अंग्रेजों ने कैसे मारा, मार डाला था? कैसे मार डाला था? तो मुठभेड़ में गोलियों से, ऑप्शन सी हो जाएगा मुठभेड़ में, क्योंकि ये तो बच गया था। तो इसको जो है 1931 ईस्वी में इलाहाबाद में अल्फ्रेड पार्क में जो है पुलिस ने मुठभेड़ में मार दिया था। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 50, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने दिया था। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, भगत सिंह। भगत सिंह, राजगुरु तथा सुखदेव को कब फांसी दी गई? 23 मार्च 1931 को। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। लाहौर षड्यंत्र कांड के, लाहौर जो षड्यंत्र कांड कांड जो हुआ था उसके अंतर्गत मुकदमा चलाया गया और भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 23 मार्च 1931 को इन तीनों को फांसी दे दी गई। चोरी छिपे उनका अंतिम संस्कार फिरोजपुर जिले में सतलज नदी के तट पर कर दिया गया। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को किस वाद से फांसी की सजा सुनाई गई? भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को किस वाद मतलब किस केस में फांसी की सजा सुनाई गई थी? तो लाहौर षड्यंत्र केस में, ऑप्शन बी हो जाएगा। लाहौर षड्यंत्र कांड में निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी को फांसी नहीं हुई थी? बटुकेश्वर दत्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय स्वतंत्रता के लिए फांसी पाने वाले प्रथम रिकॉर्डेड मुस्लिम का नाम है। तो प्रथम रिकॉर्डेड मुस्लिम जो है वो अशफाकुल्ला खान है, ऑप्शन सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध चटगांव सत्रागार धावा आयोजित किया था? किसने किया था? सूर्यसेन ने किया था, ऑप्शन बी हो जाएगा सूर्यसेन। स्वतंत्रता संग्राम के सबसे कम आयु के शहीद थे, सबसे कम आयु के शहीद कौन थे? खुदीराम बोस, ऑप्शन सी हो जाएगा खुदीराम बोस। आज़ादी के लिए मात्र 19 वर्ष के आयु में फांसी पर चढ़ गए थे। जतिन दास किस आरोप में बंदी बनाए गए थे? जतिन दास जो है ये किस आरोप में बंदी बनाए गए थे? ऑप्शन सी हो जाएगा लाहौर षड्यंत्र, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लाहौर षड्यंत्र में, लाहौर षड्यंत्र के अंतर्गत गिरफ्तार कर लिया गया था जतिन दास को और जेल में बंद कर दिया गया था। तो इन्होंने भूख हड़ताल शुरू कर दी थी और 24 दिन की भूख हड़ताल के कारण 13 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को इनकी मृत्यु हो गई। जेल में भूख हड़ताल के कारण, जेल में भूख हड़ताल के कारण जिस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी की मृत्यु हुई थी वह कौन था? तो जतिन दास, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा जतिन दास।
निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अरविंद घोष ने किया था। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन अरविंद घोष ने अपनी पुस्तक वंदे मातरम में किया था। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी की फांसी गोरखपुर जेल में हुई थी? राम प्रसाद बिस्मिल। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस महिला क्रांतिकारी ने दीक्षांत समारोह में अपनी उपाधि ग्रहण करते समय अंग्रेज गवर्नर पर गोली चलाई थी? बीना दत्त। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, बीना दत्त। अगला क्वेश्चन, श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की, कहाँ पर की थी? लंदन में। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। 1905 में लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किया था। गदर पार्टी की स्थापना हुई थी, कब हुई थी गदर, गदर पार्टी की स्थापना? 1913 ईस्वी में। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। गदर पार्टी की स्थापना 21 अप्रैल 1913 को भारत 1913 में भारत को अंग्रेजों से स्वतंत्र कराने के उद्देश्य से की गई थी। इसे अमेरिका एवं कनाडा में बसे भारतीयों द्वारा गठित किया गया था। पार्टी का मुख्यालय जो है ये गदर पार्टी का मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को में था, जो कि अमेरिका में है, अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में था। गदर पार्टी का नेता कौन था? लाला हरदयाल। गदर आंदोलन की स्थापना की गई थी, गदर आंदोलन की स्थापना की थी किसने की थी? सोहन सिंह भाकना ने। गदर पार्टी की स्थापना हुई थी, कहाँ पर हुई थी? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में। गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था? प्रथम महायुद्ध का शुरू होना। ऑप्शन सी हो जाएगा, प्रथम महायुद्ध का शुरू होना। प्रथम महायुद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अंतिम सरकार बनी थी जिसके प्रेसिडेंट राजा महेंद्र प्रताप थे? अफगानिस्तान में। कौन भारतीय क्रांति की मां कहलाती है? भिकाजी रुस्तम कामा। ऑप्शन डी हो जाएगा भिकाजी रुस्तम कामा। निम्नलिखित में से किस महिला ने भारतीय तिरंगा सबसे पहले फहराया था? तो भिकाजी कामा। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, भिकाजी कामा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह कौन थे जिन्होंने इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की थी? रास बिहारी बोस। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, रास बिहारी बोस। अगला क्वेश्चन देखिए, बंग भंग विरोधी आंदोलन का प्रारंभ किस तिथि से हुआ?
7 अगस्त 1905 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया? लॉर्ड कर्जन ने किया था। निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। लॉर्ड कर्जन द्वारा 1905 में किया गया बंगाल विभाजन रद्द किस वर्ष हुआ था? 1911 में रद्द कर दिया गया था। दिसंबर 1911 में ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम और महारानी मेरी के भारत आ, भारत आया और उनके स्वागत हेतु दिल्ली में एक दरबार, दिल्ली दरबार में जो है एक आयोजन किया गया। दिल्ली दरबार में ही 12 दिसंबर 1911 ईस्वी को, दिल्ली दरबार में ही 12 दिसंबर 1911 ईस्वी को सम्राट ने, सम्राट जॉर्ज पंचम ने बंगाल विभाजन को रद्द, रद्द घोषित कर दिया था। बंगाल 1905 ईस्वी में विभाजित हुआ, जिसके विरोध के फलस्वरूप यह दोबारा विभाजित हुआ। दोबारा विभाजित कब हुआ? 1911 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंगाल का विभाजन मुख्यतः किया गया था, किसके लिए किया गया था? बंगाली राष्ट्रवाद की वृद्धि को दुर्बल करने के लिए। ऑप्शन बी हो जाएगा, बंगाली राष्ट्रवाद की वृद्धि को दुर्बल करने के लिए। निम्न में से किस दिवस को बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया गया तथा रविंद्रनाथ टैगोर के सुझाव पर संपूर्ण बंगाल में इस दिन को राखी दिवस के रूप में मनाया गया? 16 अक्टूबर 1905। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन प्रभावी, प्रभावी हो गया। इस दिन पूरे बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया गया। रविंद्रनाथ टैगोर के सुझाव पर संपूर्ण बंगाल में इस दिन को राखी दिवस के रूप में मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वदेशी आंदोलन के प्रारंभ का तत्कालिक कारण क्या था? लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया बंगाल विभाजन। ऑप्शन ए हो जाएगा, लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया बंगाल विभाजन था। बंगला पत्रिका संजीवनी के संपादक 1905 ईस्वी में कौन थे? कृष्ण कुमार मित्र थे। ऑप्शन डी हो जाएगा, कृष्ण कुमार मित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्वदेश बांधव समिति की स्थापना किसने की थी? अश्विनी कुमार दत्त ने की थी। ऑप्शन बी हो जाएगा, सो अश्विनी कुमार दत्त हो जाएगा। स्वदेशी आंदोलन के समय आंदोलन के प्रति जन समर्थन को जो एकत्र करने के उद्देश्य से अश्विनी कुमार दत्त ने स्वदेश बांधव समिति की स्थापना की। इस आंदोलन की सबसे बड़ी विशेषता थी महिलाओं का इसमें सक्रिय रूप से भाग लेना।
निम्नलिखित में से कौन स्वदेशी आंदोलन का आलोचक था एवं पूर्व तथा पश्चात के मध्य एक बेहतर संबंध का समर्थक था? R N Tagore, Rabindranath Tagore, option C हो जाएगा। बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सर्वप्रथम किसने दिया था? कृष्ण कुमार मित्र ने दिया था। मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? चिदम्बरम पिल्ले ने किया था। ऑप्शन सी हो जाएगा चिदम्बरम पिल्ले। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व दिल्ली में किया था? सैयद हैदर रजा ने। निम्नांकित में से किस आंदोलन के दौरान वंदे मातरम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्षक गीत बना? स्वदेशी आंदोलन के दौरान। भारत की प्राचीन कला, भारत की प्राचीन कला परंपराओं को पुनर्जीवित करने के लिए एक Indian society of oriental art की स्थापना की थी। किसने की थी? अवनींद्र टैगोर ने की थी। ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस के लिए अधिवेशन में अध्यक्षता की थी। कब की थी? 1905 ईस्वी में। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। गोपाल कृष्ण गोखले ने कांग्रेस के 1905 बनारस अधिवेशन जो 1905 ईस्वी में हुआ था तो इसकी अध्यक्षता की थी। ले उस 1905 में ही गोपाल कृष्ण गोखले ने ही भारत सेवक समाज की भी स्थापना की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1905 के बनारस अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? गोपाल कृष्ण गोखले। निम्नलिखित में से किस नेता ने 1906 में कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? दादा भाई नौरोजी। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। 1906 के कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन में अध्यक्ष पद के लिए दादा भाई नौरोजी चुने गए थे और राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में ही पहली बार दादा भाई नौरोजी ने स्वराज्य की मांग की थी। स्वराज को बतौर राष्ट्रीय मांग के रूप में सर्वप्रथम रखा था। किसने रखा था? दादा भाई नौरोजी ने रखा था। भारत में ग्रैंड ओल्ड मैन की संज्ञा किसे दी जाती है? दादा भाई नौरोजी। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी को लोग श्रद्धा से भारत के वयोवृद्ध नेता के नाम से स्मरण करते हैं। अठारह सौ बिरानवे ईस्वी में लिबरल पार्टी के लिए ब्रिटिश संसद के लिए सदस्य के रूप में चुने जाने वाले वे पहले भारतीय थे। ब्रिटिश पार्लियामेंट में चुना जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? दादा भाई नौरोजी था। नरम दल और गरम दल के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ?
सूरत अधिवेशन में। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो सूरत अधिवेशन हुआ था उसमें। भारतीय कांग्रेस कहाँ पर उदारवादियों एवं उग्रवादियों दो भागों में विभाजित हो गई? सूरत अधिवेशन 1907, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। 1907 में सूरत में जो अधिवेशन हुआ था कांग्रेस के तेईसवें अधिवेशन था। इस अधिवेशन में उदारवादियों और उग्रवादियों में जो है अध्यक्ष पद को लेकर जो है वो मतभेद हो गया था, झगड़ा हो गया था, जिसके कारण कांग्रेस जो है विभाजन हो गया। उग्रपंथी जहां पर लाला लाजपत राय को अध्यक्ष बनाना चाहते थे, वहीं उदारवादी जहां पर उदारवादी जो है वो रास बिहारी घोष को अध्यक्ष बनाना चाहते थे, लेकिन लास्ट में जो हुआ रास बिहारी घोष ही अध्यक्ष बने। 1907 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत के वार्षिक अधिवेशन के अध्यक्ष कौन बने, कौन थे? तो रास बिहारी घोष, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सूरत की फूट हुई थी 1907 ईस्वी में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन कब हुआ था? प्रथम विभाजन 1907 ईस्वी में सूरत अधिवेशन में हुआ था। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। सूरत विभाजन का नेतृत्व किया था, सूरत विभाजन का नेतृत्व जो है वो किसने किया था? तो बाल गंगाधर तिलक ने किया था। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा, बाल गंगाधर तिलक। देखिए अब मुस्लिम लीग का गठन जो है 1906 ईस्वी में हुआ था, तो मुस्लिम लीग के गठन से जो क्वेश्चन है अब स्टार्ट हो रहा है। निम्नलिखित में से किसने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी? किसने की थी? नवाब सलीमुल्लाह खान, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी, कहाँ पर हुई थी? ढाका में हुई थी। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, ढाका में। मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? प्रथम अध्यक्ष आगा खान था। वर्ष 1907 में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था? 1907 में जो वार्षिक अधिवेशन जो हुआ था कराची में हुआ था। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। वर्ष 1907 में मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन जो है कराची में हुआ था और 1908 में अमृतसर में हुआ था। 1908 में ही लंदन में इसकी एक शाखा सैयद अमीर अली ने स्थापित किया था। वर्ष 1908 में अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की एक लंदन शाखा की स्थापना हुई थी, किसने किया था? अमीर अली की अध्यक्षता में। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, अमीर अली की अध्यक्षता में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मार्ले मिंटो सुधार बिल, मार्ले मिंटो सुधार बिल जो है ये किस वर्ष पारित हुआ था?
1909 ईस्वी में। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा 1909 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन, 1909 के इंडियन काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई थी? सांप्रदायिकता प्रतिनिधित्व की। ऑप्शन बी हो जाएगा सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की। ब्रिटिश काल में दिल्ली के पहले भारत की राजधानी कहाँ थी? कलकत्ता थी। वर्ष 1912 में जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाई गई उस समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड हार्डिंग था। किस वर्ष भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली आई? 1911 ईस्वी में। दिल्ली में किसके राजकीय प्रवेश के अवसर पर बम फेंका गया था? दिल्ली में किसके राजकीय प्रवेश के अवसर पर बम फेंका गया था? लॉर्ड हार्डिंग पर फेंका गया था। ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ? 1912 में। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा 1912 में। दोस्तों ये marksman BPSC का आठवां वीडियो है, सात तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके सात तक का सेट का वीडियो देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिसंबर 1916 में इंडियन नेशनल कांग्रेस तथा इंडियन मुस्लिम लीग ने एक ही समय अपने अधिवेशन आयोजित किए थे। कहाँ पर आयोजित किए थे? लखनऊ में। ऑप्शन सी हो जाएगा लखनऊ। 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता की थी एमसी मजुमदार, एसी मजुमदार ने की थी, अंबिका चरण मजुमदार ने। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच प्रसिद्ध लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर हुआ था। किस वर्ष हुआ था? 1916 में हुआ था। ऑप्शन डी हो जाएगा 1916 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अतिवादियों एवं उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख शिल्पी निम्न में से कौन था? एनी बेसेंट। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा एनी बेसेंट। वर्ष 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस के मध्य किसने समझौता कराया था? बीजी तिलक ने, बाल गंगाधर तिलक ने कराया था। Next question, home rule league आंदोलन सर्वप्रथम किसने प्रारंभ किया? एनी बेसेंट ने किया था। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा एनी बेसेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1915 से 16 में दो होम रूल लीग आरंभ की गई थी, किनके नेतृत्व में की गई थी? तो बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट के नेतृत्व में। ऑप्शन ए हो जाएगा। एनी बेसेंट मुख्यतः संबद्ध रही, एनी बेसेंट मुख्यतः संबद्ध रही है किस आंदोलन से? गृह शासन आंदोलन से। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान आंदोलन जो भारत में लोकप्रिय हुआ था वह कौन सा आंदोलन था? होम रूल आंदोलन था।
तिलक तथा एनी बेसेंट द्वारा बनाए गए होम रूल होम रूल लीगों को एक में मिला दिया गया था। कब मिला गया था एक में? 1918 ईस्वी में। निम्न में से कौन फेबियन आंदोलन का प्रस्तावक था? फेबियन आंदोलन का प्रस्तावक जो है वो कौन था? एनी बेसेंट था। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन देखिए, दक्षिण अफ्रीका में रहने की अवधि में महात्मा गांधी ने निम्न में से जिस पत्रिका का प्रकाशन किया उसका नाम क्या था? इंडियन ओपिनियन। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, मोहनदास करमचंद गांधी। जन्म जो है 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को जन्म हुआ था पोरबंदर, गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर, और 13 वर्ष की आयु में कस्तूरबा गांधी के साथ विवाह हुआ था। गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की और दक्षिण अफ्रीका के लंबे आंदोलन के दौरान कई बार जेल की यात्रा भी की। उन्होंने टॉलस्टॉय फार्म की स्थापना भी की और वहीं रहने लगे। दक्षिण अफ्रीका में उन्होंने इंडियन ओपिनियन नामक अखबार निकाला। यह गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित होता था। महात्मा गांधी ने फिनॉक्स आश्रम, फिनॉक्स आश्रम जो है ये दक्षिण अफ्रीका के डरबन में स्थापित किया था, 1904 ईस्वी में स्थापित किया था। फिनिक्स जो है ये महात्मा गांधी द्वारा स्थापित प्रथम आश्रम था। फिनिक्स फार्म कहाँ है? फिनिक्स फार्म जो है दक्षिण अफ्रीका के डरबन में है। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका के डरबन में। एम के गांधी समर्थक थे। एम के गांधी जो है ये किस चीज़ के समर्थक थे? दार्शनिक अराजकतावाद के समर्थक थे। ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी की दृष्टि में अहिंसा का अर्थ है सत्य की प्रति का रास्ता। ऑप्शन ए हो जाएगा, सत्य की प्रति का रास्ता। गांधी जी ने परिवार नियोजन हेतु क्या तरीका बताया? तो आत्मनियंत्रण, ऑप्शन ए हो जाएगा। गांधी जी ने परिवार नियोजन हेतु सर्वोत्तम उपाय आत्मनियंत्रण बताया था। गांधी जी 24 वर्ष की उम्र में गांधी जी 24 वर्ष की उम्र में अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में एक गुजराती व्यापारी दादा अब्दुल्ला का मुकदमा लड़ने के लिए दक्षिण अफ्रीका चले गए थे। वह अफ्रीका में लगभग 21 वर्ष रहे और जनवरी 1915 ईस्वी में भारत आए थे। उधर से लौटे थे 1915 ईस्वी में भारत। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? 1915 ईस्वी में लौटे थे। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में कितने वर्ष रहे थे? तो दक्षिण अफ्रीका में जो है 21 वर्ष रहे थे। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, 21 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, एम के गांधी ने निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशनों में से किस एक में सर्वप्रथम भाग लिया था? कलकत्ता अधिवेशन जो 1901 में हुआ था, तो महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम वर्ष 1901 में कल कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में भाग लिया था।
भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी द्वारा स्थापित साबरमती आश्रम नगर के बाहर स्थित है। किस नगर के बाहर स्थित है? अहमदाबाद। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, अहमदाबाद। महात्मा गांधी ने वर्ष 1915 ईस्वी में अहमदाबाद के कोचरब क्षेत्र में सत्याग्रह आश्रम सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की थी 1915 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने अहमदाबाद के निकट साबरमती के किनारे एक आश्रम बनाया था, इसे क्या कहा जाता था? तो सत्याग्रह आश्रम कहा जाता था। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, सत्याग्रह आश्रम। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु जो थे गोपाल कृष्ण गोखले थे। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान सबसे पहले सत्याग्रह किसने किया था? महात्मा गांधी ने किया था। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान 1917 ईस्वी में चंपारण सत्याग्रह आरंभ किया था। बिहार में चंपारण सत्याग्रह स्टार्ट किया था। यह गांधी जी का भारत में पहला सफल सत्याग्रह था। निम्नलिखित में से किसने कहा था कि विदेशी वस्त्रों की बर्बादी ही उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है? महात्मा गांधी ने कहा था। ऑप्शन बी हो जाएगा Mahatma Gandhi. Unto this last नामक पुस्तक के लेखक कौन है? जॉन रस्किन। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने अपने दक्षिण अफ्रीका प्रवास के दौरान जॉन रस्किन की पुस्तक अनटू दिस लास्ट पढ़ी और गांधी जी ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि इस पुस्तक ने उनके जीवन को परिवर्तित कर दिया। निम्नलिखित में से किस आंदोलन से गांधी जी संबंधित नहीं थे? गांधी जी जो है वो किस आंदोलन से संबंधित नहीं थे? स्वदेशी आंदोलन से। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, स्वदेशी आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित सत्याग्रह में से किसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया था? बारदोली सत्याग्रह का। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। ऑप्शन डी हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। गांधी के नाम के पहले महात्मा जोड़ा गया, किस आंदोलन के दौरान जोड़ा गया? चंपारण सत्याग्रह के दौरान। ऑप्शन ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने गांधी जी को सर्वप्रथम महात्मा के तौर पर संबोधित किया था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। ऑप्शन सी हो जाएगा। दोस्तों अगर आप ये पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से किस सत्याग्रह आंदोलन में गांधी जी ने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया?
वाइकोम सत्याग्रह, ऑप्शन सी हो जाएगा वाइकोम सत्याग्रह। महात्मा गांधी का छत्तीसगढ़ से प्रथम आगमन कब हुआ था? 20 दिसंबर 1920 को हुआ था। ऑप्शन बी हो जाएगा 20 दिसंबर 1920 को। भारतीय कपड़ा व्यापारी, बैंकर, कांग्रेसी तथा महात्मा गांधी का निकट सहयोगी है, यह उपयुक्त विवरण है। जमनालाल बजाज का है, ऑप्शन सी हो जाएगा जमनालाल बजाज। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न उद्योगपतियों में से कौन से व्यक्ति लंबे समय तक एआईसीसी के खजांची रहे तथा सन 1930 में जेल भी गए? जमनालाल बजाज, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा जमनालाल बजाज। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेजी मित्र थे reverend Charlie Andrews, option C हो जाएगा। भारत की स्वाधीनता के समय महात्मा गांधी सदस्य नहीं थे, किनके सदस्य नहीं थे? कांग्रेस के सदस्य नहीं थे, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। भारत की स्वाधीनता के समय गांधी जी कांग्रेस के सदस्य नहीं थे, वे जो है वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में गांधी जी ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था। गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है? जवाहरलाल नेहरू ने, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू ने। 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने गांधी जी को गोली मार दी। उनकी मृत्यु पर भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था हमारे जीवन से प्रकाश चला गया है। गांधी जी ने अपना पहला सत्याग्रह आरंभ किया मजदूरों को कम वेतन दिए जाने के विरुद्ध। निम्न में से किस आंदोलन से महात्मा निम्न में से किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग हथियार के रूप में किया था? अहमदाबाद की हड़ताल, ऑप्शन सी हो जाएगा अहमदाबाद की हथियार, अहमदाबाद की जो हड़ताल है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आज की वीडियो में सेट एट को कंप्लीट कर लिए हैं, सेट सेवन तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। तो यहाँ पे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।